आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, हम north korea की बात करेंगे, पूरा एनालिसिस है। north korea भुखमरी जैसे हालात हो गए हैं, तो मैं प्रॉपर एनालिसिस आपको दूंगा। ये खबर दो तीन दिन पुरानी है, लेकिन अभी भी नई है। खबर क्या है यार, यहाँ पे तो लोग मर रहे हैं। सबसे पहले तो हमारे कोर्सेज को अवेल करो, UPSC सीएससी के Foundation Course को अवेल करने की कल लास्ट डेट है। इसके बाद प्राइस हाइक हो जाएंगे। हमने जब से लॉन्च हुआ अट्ठाईस से लेकर अभी तक पूरा आपको टाइम दिया है। आप स्पेशल ऑफर का लाभ उठाइए। जितनी हम क्वालिटी दे रहे हैं और जो कंटेंट दे रहे हैं एकदम फ्री में है, समझ लीजिए। सेल लगी है तो हमारा यही मॉडल है कि सस्टेनेबल सोशियो इकोनॉमिक मॉडल है हमारा, उतना ही कि हम सस्टेन कर पाए। अभी तो उतना भी नहीं ले रहे जितना हम सस्टेन कर पाए। तो जाइए ऐप को डाउनलोड करिए और UPSC कोर्सेज को अवेल करिए। चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दो यार, ग्रोथ रुकवा दियो, वैसा मत करो। और इंस्टा पे आओ, टेलीग्राम पे आओ, तो आप देख सकते हो आ, कि आ, क्या हालात है north korea में। देखिए, north korea के जो लीडर हैं वो है किम जोंग उन, ठीक है। तो किम जोंग जो हैं वो क्या करते हैं, वो कभी बोलते हैं कि हम अमेरिका को उड़ा देंगे, कभी बोलते हैं कि हमने हाइड्रोजन बॉम्ब बना लिया है, मिसाइल का इन्होंने अभी शॉर्ट रेंज मिसाइल का भी इन्होंने टेस्ट कर लिया था। तो ये प्राइजेस आप देख रहे हैं कि प्राइजेस अभी दो, देखिए दिसंबर 2019 ये ऊपर गए, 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 बहुत ऊपर चले गए। ये <laughs> तीन हजार रुपए तक प्राइस पर किलो है, वॉन वहां की करेंसी है। तो लगभग तीन हजार वॉन यानी कि लगभग दो यूरो के करीब कॉर्न बिक रहा था, बिक रहा था, ठीक है। तो साढ़े तीन हजार, ठीक है, साढ़े तीन हजार तक ये ऊपर गए हैं। तो ये प्राइजेस जो है ना वो लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं दिसंबर 2019 से। तो किम जोंग उन को कोई फर्क पड़ता नहीं है, वहां डिक्टेटरशिप है। किम जोंग उन ने अपनी सारी दौलत लगा दी है न्यूक्लियर पावर में कि न्यूक्लियर वेपन्स बनाओ, और वेपन उनको लोगों से कोई लेना देना नहीं है। मैंने north korea पे एक शानदार लेक्चर लिया था कि वहां पे लाइफ कैसी है, वहां पे लोगों को कोई आजादी नहीं, लोग वहां पे अच्छे से हंस भी नहीं सकते, किसी को भी शक हो उठा के जेल में डाल देते हैं। दिन भर काम करो, खेती करो, आप समझिए कि घर में भी जासूसी की जाती है और कोई डेवलपमेंट है ही नहीं। हमको ज्यादा वहां के बारे में मालूम है नहीं, क्योंकि north korea में जाना प्रतिबंधित है। अगर आप north korea में जाएंगे, north korea के लोग north korea से बाहर नहीं जा सकते। आप अगर north korea में जाएंगे तो आप वहां पे शूटिंग नहीं कर सकते, वरना पुलिस पकड़ लेगी। भैया अमेरिका का एक बंदा गया था, एक लड़का गया था, बड़ा ब्राइट लड़का, रिसर्च स्कॉलर, उसको north korea में जेल में बंद कर दिया। 2016 मैंने वो न्यूज कवर की थी, पांच साल पहले गया, पांच साल बाद छोड़ा जब उसको north korea से, जब वो अमेरिका वापस आया मर गया वो। वो इतना ज्यादा टॉर्चर बता रहा था, मतलब एकदम इतना हंसता खेलता वो गया था, लेकिन जब अमेरिका वापस आया एकदम शांत।
ऐसा लग रहा था कि पता नहीं उसके साथ क्या क्या किया है। तो पूरी डिक्टेटरशिप है। तो प्राइस जो है वो आप देख सकते हैं कि बहुत तेजी से बढ़े। जून, मिड जून की बात करें तो बहुत तेजी से बढ़े। अब ये खाली कॉर्न की बात है, कॉर्न ज्यादा वहां पे खाया नहीं जाता है, राइस बहुत ज्यादा खाया जाता है। देखिए आपको पता ही ना कि जो चावल है, चावल में it is a water extensive rice, मतलब वाटर इंटेंसिव राइस, मतलब बहुत ज्यादा पानी चावल के लिए चाहिए। अब ये जो साउथ ईस्ट एशियन नेशन है, तो यहां पे पानी बहुत ज्यादा बरसता है, समुद्र के पास है तो बरसेगा ही, कोस्टल एरिया से तो पानी बहुत ज्यादा, बारिश बहुत ज्यादा होती है, तो राइस यहां पे इसकी खेती अच्छी होती है चावल की, तो बहुत ज्यादा प्रेफर किया जाता है, ठीक है। लेकिन दिसंबर 2020 से राइस के भी, चावल के भी दाम बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। मार्केट प्राइस से जो पहले हुआ करते थे अब नहीं है, ठीक है। इसका मतलब यही है कि north korea में इतने ज्यादा, एक किलो आपको चावल खरीदना है तो समझ लीजिए दो सौ ढाई सौ रुपए आपको खर्च करने पड़ेंगे। केला जो है ना वो तीन सौ रुपए में बिक रहा है एक केला। तो आप ये समझो कि भुखमरी जैसे हालात हो गए हैं और जो स्टेट सप्लाइड राशन है वो बहुत कम होता है। अब क्या होगा कि स्टेट सप्लाई करेगा ना भाई, राशन की कमी है तो किम जोंग उन की जो सरकार है वो सप्लाई देगी घर वालों को, लेकिन वो भी बहुत कम है। सबसे बड़ी बात यह है कि बड़े शहरों में ही ये सप्लाई दी जाती है, गांव वांव में सप्लाई का नामो निशान नहीं। तो सबसे पहली बात तो यह है कि ऐसा क्यों हुआ, why severe weather. North Korea coast पे आता है, ऊपर साउथ korea है, तो यहां पे टाइफून्स आते रहते हैं। किम जोंग उन ने बोला है कि पिछले साल आ गई बाढ़, फ्लड, ऊपर से आया टाइफून्स, जिसके चक्कर में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हमको झेलनी पड़ी। अप्रैल से लेकर सितंबर 2020 तक यह वेटेस्ट पीरियड रहा है। 1981 के बाद 2020 में इतनी ज्यादा बारिश हुई है, जिसकी वजह से सारी खेती बर्बाद हो गई। बहुत सारे टाइफून्स आए, एक नहीं, स्ट्रिंग ऑफ टाइफून्स की, टाइफून्स की बात की है कोरियन पेनिनसुला को। अब जिस वक्त ये टाइफून्स आए, ये टाइफून्स अगस्त सितंबर में बहुत ज्यादा खतरनाक हो गए। अब अगस्त सितंबर में ही तो राइस की खेती होती है, तो जब चावल की खेती होने वाली थी तभी फ्लड आ गया, तभी टाइफून्स आ गए, बर्बाद, सब बर्बाद, हार्वेस्टिंग पे गजब असर पड़ा है। टाइफून हागुपिट अगस्त में हिट किया, उसके बाद और तूफान आए, फ्लड्स आ गए। चालीस हजार हेक्टेयर्स यानी कि लगभग एक लाख एकड़ का एरिया खत्म हो गया। साढ़े सोलह हजार घरों पे, घरों को नुकसान पहुंचाया, लगभग सत्रह हजार के करीब।
जो लोग खेती करते थे। अब स्टेट मीडिया ने ये सब इंफॉर्मेशन नहीं दी, क्योंकि भाई वो मीडिया जो है वहां का, north korea का, वो किम जोंग उन कंट्रोल करते हैं। इससे पहले 1990 में इतना बड़ा क्राइसिस हुआ था जब ट्रीज को काटा जा रहा था फ्यूल के लिए। हालांकि रेगुलेटरी प्लांटेशन कैंपेन चलाई जा रही थी, लेकिन डिफॉरेस्टेशन लगातार हो रहा था, जिसकी वजह से फ्लड आ रहे थे, जिसकी वजह से बहुत बड़ी इकोनॉमिक क्राइसिस हो गई थी। लेकिन उस समय तब के लीडर किम इल संग ने यह वादा किया था कि परेशान मत हो, हम तुम्हारे साथ हैं। आप इस बार ऐसा नहीं है, किम जोंग उन वादा तो कर रहे हैं, लेकिन कितना साथ है ये नहीं। north korea का इतिहास ही ऐसा रहा है कि लीडर बोलते कुछ हैं, करते कुछ हैं। दूसरी प्रॉब्लम है शॉर्टेज ऑफ फर्टिलाइजर्स। देखिए ये तीसरी, अच्छा ठीक है, ये अच्छा इसमें मैं आता हूं। शॉर्टेज ऑफ फर्टिलाइजर्स, देखिए north korea का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है ना, वो तो पहली बात तो north korea क्लोज्ड इकोनॉमी है, तो वैसे भी उसको सफिशिएंट फर्टिलाइजर मिलता ही नहीं है ताकि यील्ड को बढ़ा सके। देखिए एरिया से कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके पास इतना बड़ा एरिया आप क्या करोगे उसका, लेकिन यील्ड ज्यादा होनी चाहिए ना, वो जमीन आपको क्रॉप दे, उससे लोग खा सकें। तो किम जोंग उन 2014 में एग्रीकल्चर सेक्टर्स के लीडर्स को यह बोला था कि अब फर्टिलाइजर का कोई सोर्स ढूंढो। डोमेस्टिक एनिमल एक्सक्रीमेंट हो गया, ह्यूमन एक्सक्रीमेंट तक को, जो ह्यूमन का वेस्ट होता है, जो हम टॉयलेट करते हैं ना, उस तक को भी यूज करो, कुछ भी करो, लेकिन फर्टिलाइजर लेके आओ, बिना खाद के तो क्रॉप बढ़ेगा ही नहीं। But it was not self sufficient. बहुत सारे फर्टिलाइजर्स प्लांट बंद हुए। ऊपर से 2020 आते आते आप समझिए कि कोविड की वजह से चाइना के साथ बॉर्डर बंद हो गया। north korea खाली एक देश की सुनता है, वो है चाइना। थोड़ा बहुत चाइना की सुनता है क्योंकि वो सपोर्ट देता है। अब इसकी वजह से, कोविड पैंडेमिक की वजह से जो फर्टिलाइजर आ रहा था वो भी नहीं आ पाया, जिसकी वजह से अगेन हम देखते हैं कि ये कम हुआ, नीचे गया, ये भुखमरी के हालात बने, खेती अच्छे से हुई नहीं। भुखमरी के हालात इसीलिए है ना क्योंकि खेती अच्छे से नहीं हो रही है। तीसरी प्रॉब्लम है आपकी फूड एड। अब वही है कि north korea को फूड एड मिलती है, चाइना सबसे ज्यादा हेल्प करता है north korea की, ये कंट्री का बिगेस्ट डोनर है। 80% आप समझिए जो फूड एक्सपोर्ट है वो चाइना से आता है। लेकिन जैसे ही पैंडेमिक आया, चाइना ने बॉर्डर क्लोज कर दिए, तो गए ये काम से। अमेरिका ने तो वैसे ही सैंक्शंस लगा रखे हैं ना, यूरोप ने तो वैसे ही सैंक्शंस लगा रखे हैं इनके ऊपर कि हम तो मदद करेंगे नहीं जब तक तुम अपने न्यूक्लियर वेपन्स को छोड़ोगे नहीं। सो, ज्यादातर इंटरनेशनल फूड एड ऑर्गेनाइजेशंस वो भी इस समय north korea में काम नहीं कर पा रही हैं। आप ये समझिए कि north korea में किम जोंग उन का सपोर्ट नहीं है, बाहर लोग यहां के लोगों को सपोर्ट देते हैं, कोई भी न्यूट्रिशन असिस्टेंस है ही नहीं।
ये एक दिक्कत है। उसके बाद ट्रेड का हैम्पर होना। अब आप देखो कि north korea का ट्रेड जो है वो कितनी तेजी से, जो चाइना से और जो एक्सपोर्ट्स है चाइना को टोटल, आप ये देखिए सब कुछ कितनी तेजी से नीचे गया है। जो टोटल चाइना के एक्सपोर्ट्स थे north korea को, वो लगभग ढाई बिलियन से साढ़े तीन बिलियन के आसपास रहे हैं। अब अभी मतलब आमतौर पे, लेकिन अभी की बात करें तो ये 500 मिलियन से भी कम। तो कुल मिला के बात यह है कि north korea में इस समय भुखमरी जैसे हालात हैं। ऑफिशियल डेटा हमारे पास नहीं है क्योंकि north korea कुछ भी लीक नहीं करेगा, लेकिन यह बिल्कुल है कि वहां के लोगों की हालत बद से बदतर है, बहुत लोगों की जानें गई होंगी भुखमरी से। अब किम जोंग उन क्या करेंगे, वो लगातार अल्टरनेटिव्स देख रहे हैं कि चीजों को सुधारा जाए, लेकिन मुझे नहीं लगता आने वाले समय में north korea में चीजें सुधरने वाली। north korea में कॉफी का पैकेट आपको पता है कितने का मिल रहा है? आठ हजार रुपए का, सौ डॉलर, मतलब वही सात आठ हजार रुपए का। देखेंगे आगे क्या होता है। फिलहाल ये एक एनालिसिस था, I hope आपको पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में आप बताइए क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, मतलब बताइए कि आपके व्यूज क्या है। आप थोड़ी ना north korea जाना नहीं भैया, north korea वापस नहीं आओगे फिर। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, कोर्सेज को अवेल करिए। Thank you so much.